हेलो एवरीवन, आज के English Literature के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं आपके साथ Short Story के बारे में। Short Story क्या है, आ, इसके बारे में कैसे एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस हमारे पास आएंगे वो हम बाद में देखेंगे, बट Short Story का एक शॉर्ट समरी जो है मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग जिन टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो सभी टॉपिक जो है वो ऐसे कैंडिडेट जो कि UGC NET exam, SET exam, GATE exam, TGT, PGT जिसमें KVS, DSSB, EMRS, NVS या फिर स्टेट लेवल के इंग्लिश टीचर जो है या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर जो प्रिपरेशन कर रहे हैं थ्रू स्टेट पीएससी, उन सभी कैंडिडेट्स के लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होने जा रहा है। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe this channel, like this video and share this video. तो इस वीडियो के अंदर हम लोग जिन क्वेश्चन को डिस्कस करने जा रहे हैं उनमें से एक क्वेश्चन है what is the short story, what is the origin of short story, what are the salient features of short story, what are the important elements of short story and what are the examples of short story. इन सभी टॉपिक को मैं अभी आपके सामने डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले हमारे सामने क्वेश्चन आता है कि ये Short Story होती क्या है, what is short story. तो definition ऑफ Short Story की हम लोग बात करते हैं। तो Short Story जो है एक तरह की, आ, वो स्मॉल टाइम वन एक तरह से ऐसी शॉर्ट, अ, नॉवेल्स आप कह सकते हो जिसका जो मेन फोकस है कि हम लोग जो है इस तरह की Short Story को एक बार में पढ़ के ही उसका जो, अ, सेंट्रल फोकस है उसको समझ लेते हैं और इसके अंदर जो है इवेंट्स हैं उसमें बहुत जल्दी जो है उतार चढ़ाव आता है एक तरह के कैरेक्टर्स के अंदर। So short story is a part of normally read one time novel that focuses on a self contain और series of inter related events aimed at creating a single effect और मूड। यानी यहाँ पर जो Short Story को प्रेजेंट किया जाता है वो एक तरह की ऐसी Short Story होती है जिनको हम लोग, अ, नॉवल भी कह सकते हैं, बट यहाँ पर वन टाइम बहुत ही बहुत एक तरह से एक बार में ही पढ़कर जो है उसके जो meaning है उसके अंदर जो सेल्फ कंटेन जो सीरीज है और बहुत सारे ऐसे इंटर रिलेटेड इवेंट्स होते हैं जो कि एक सिंगल इफेक्ट और मूड को समझने में किसी भी व्यूअर का, कोई भी रीडर का जो है चेंज करते रहते हैं। Short Story जो है हम लोग कैसे देखो, Short Story का जो ओरिजिन है ये बहुत साल पहले, मतलब जब से ह्यूमन का एग्जिस्टेंस जो है इस अर्थ पर हुआ है तब से जो Short Story है वो तब से चलती हुई आ रही है। जैसे भारत के अंदर, इंडिया के अंदर हम लोग जो है पंचतंत्र की स्टोरी जो है ये फेमस रही है, इसके बारे में सभी स्टूडेंट ने पढ़ा होगा। इसके अलावा जो मॉडर्न Short Story है ये डेवलप हुई थी नाइनटीन सेंचुरी में। कब हुई थी डेवलप? ये नाइनटीन सेंचुरी में डेवलप हुई थी। और यहाँ पर जो मतलब एक तरह से करीबन 200 साल के अंदर ही जो है इसका जो ओरिजिनेट जो है हम लोग मान सकते हैं। इसके अलावा Short Story जो है अपने आप में ये नॉवल होते हैं, बट ये जो नॉवल का जो साइज होता है वो ज़्यादा होता है। Short Story के जो नंबर ऑफ वर्ड्स होते हैं ये थोड़े कम होते हैं एज कंपेयर टू नॉवल, या फिर आप कह सकते हो कि ये पैराबल, पैराबल एक और Short Story का टाइप होता है, तो पैराबल से थोड़ा सा बड़ा होता है। तो Short Story अपने आप में पूरी कंप्लीट स्टोरी होती है जो कि नॉवल से बड़ी और पैराबल, सॉरी नॉवल से छोटी और पैराबल से बड़ी होती है। Short Story का जो मेन फोकस होता है, आप देखिए इसमें काफ़ी सारे, काफ़ी तरह के मेजर और माइनर इंसिडेंट्स होते हैं जो कि ह्यूमन के जो भी रीडर्स के जो इमोशंस को बहुत जल्दी ऊपर नीचे करते रहते हैं। तो Short Story जो है काफ़ी तरह के मेजर और माइनर इंसिडेंट पे आधारित होती है। Short Story रियल स्टोरी पे भी बेस्ड हो सकती है, कुछ फिक्शन कैरेक्टर्स और इमेजिनेशन पे भी हो सकती है। Short Story जो है इसमें जो नंबर ऑफ कैरेक्टर्स होते हैं वो एज कंपेयर टू कम होते हैं नॉवेल्स की हेल्प, नॉवल के से कम होते हैं, बट Short Story में जो प्लॉट्स होते हैं उनको भी जो है हम लोग जो है कैरेक्टर्स से रिप्रेजेंट करते हैं। तो Short Story जो है जैसा कि मैंने बताया इनका जो ओरिजिन है वो बहुत पहले का है, जब से ह्यूमन एग्जिस्टेंस है। तो short stories are one of the oldest type of literature and have existed in the various ancient communities around the world. तो ऐसा नहीं है कि इंडिया में जिस तरह से पंचतंत्र फेमस है, इसी तरह से हर कम्युनिटी में, हर कंट्री के अंदर उनकी अपनी खुद की शॉर्ट स्टोरीज होती है, कुछ Myths होते हैं, कुछ फॉक्स टेल होती है, कुछ Fairy tale होती है जो कि बहुत ज़्यादा फेमस होती है। तो Short Story जो है इनके अपने खुद के टाइप है। वैसे टाइप क्या है ये मैं अभी आपको बताऊंगा। तो Short Story आपकी लेजेंड फॉर्म में हो सकती है, Myths फॉर्म में हो सकती है, Folk tales में हो सकती है, Fairy tales में हो सकती है, Parables फॉर्म में हो सकती है, या फिर Anecdotes के फॉर्म में हो सकती है। ओके, देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आता है, what are the salient features of short story. तो Short Story के अपने क्या Features हैं, शॉर्ट Features हैं, Short Story के फीचर हैं, जरा देखते हैं। तो जिस तरह से नॉवल के अंदर अपने Features होते हैं या फिर आ, Elements होते हैं, इसी तरह से Short Story के भी अपने Features हैं, जिसमें Short Story की मतलब इसकी अगर वैरायटी की जाए, वैरायटी की बात की जाए तो short story usually have a less number of features as compare to novel and drama. तो Short Story के जो फेमस ये हैं, फेमस एक तरह से Features कह सकते हो कि Short Story में बहुत तरह के स्टैंडर्ड Features होते हैं, जैसे एक्सपोजर, कॉम्प्लिकेशन, क्राइसिस, क्लाइमैक्स या फिर crisis resolution at the end of the story. तो वैसे ये जो शॉर्ट, ये जो मैंने बताया फीचर, ये इसके Short Story के Elements हैं, बट Short Story में भी बहुत तरह के ऐसा एक्सपोजर होता है, बहुत तरह के एनवायरनमेंट्स चेंजेस होते हैं, कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, ह्यूमन रिलेशनशिप को बताया जाता है, या फिर बहुत तरह की और भी कॉम्प्लिकेशंस है जिनको रिजॉल्व किया जाता है at the end of the story. बहुत तरह के क्राइसिस है, क्लाइमैक्स है, कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जो कि अभी हम लोग जो है अभी थोड़ी देर में देखेंगे। इसके अलावा Short story ज़रूरी नहीं है कि सेम तरह के पैटर्न को फॉलो करें फॉलो करें, यानी कुछ स्टोरीज के अंदर अलग तरह की पैटर्न फॉलो होते हैं, कुछ अलग स्टोरी में कुछ और भी तरह के फॉलो होते हैं। जैसे डबलिनर, डबलिनर जो है जेम्स जॉयस ने लिखा है, तो जेम्स जॉयस की सभी स्टोरी में उन्होंने डबलिन जो सिटी है जो कि आयरलैंड में प्रेजेंट है, वहाँ के लोगों की जो प्रेजेंट टाइम की जो लाइफ पैटर्न थे उसके बारे में बताया था। तो जेम्स जॉयस की हर स्टोरी के अंदर आपको Short Story में अलग-अलग तरह के जो पैटर्न्स है वो देखने को मिलेंगे। उसी तरह से हर Short Story के अंदर भी जो पैटर्न्स होते हैं वो एकदम अलग होते हैं। देन Short Story जो है बहुत तरीके से, बहुत अलग-अलग तरीके से रीडर्स को इन्फ्लुएंस करती हैं, उनको इंस्पायर करती हैं। तो Short Story जो है, कुछ Short Story जो है बहुत सडनली मूव, मूड चेंज करती है रीडर्स का, कभी खुशी देती है, कभी गम देती है। इसी तरह से Short Story देखने को मिलती है। और Short Story के अंदर जो है बहुत तरह के जो इंसिडेंट्स होते हैं, तो short story present an incident, an event, an emotional explanation और even a simple action of the characters life. तो जो भी कैरेक्टर्स हैं जो कि Short Story में आए हैं, उनके इंसिडेंट के बारे में, उनकी लाइफ के इवेंट्स के बारे में, उनके इमोशनल एक्सप्लेनेशन के बारे में, या फिर किसी भी कैरेक्टर के जो भी उन्होंने एक्शन किए हैं उनके बारे में जो है देखने को मिलता है। और Short Story में बहुत तरह के जो, जो कैरेक्टर्स होते हैं, उन कैरेक्टर्स के जो इनर मोस्ट थॉट्स होते हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि Short Story को कोई पर्टिकुलर कोई नैरेट, कोई नैरेट करे। तो Short Story के अंदर किसी भी पर्सन के अपने खुद के इनर थॉट्स, उसके अपनी आंतरिक जो उसके अंदर जो मन में चल रहा है, उन सभी को हम लोग जो है Short Story में प्रेजेंट कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत तरह के मोटिव्स, इमोशंस और उनके जो डिफरेंट एंगल्स हैं, उनके व्यू हैं, वो जो है Short Story में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what are the elements of short story. तो Short Story के कौन-कौन से Elements हैं, जरा इसे देख लेते हैं। तो Short Story में भी इसी तरह से वही Elements होते हैं जो कि नॉवेल्स में होते हैं या फिर ड्रामा में होते हैं, बट कुछ इस हद तक जो है इसमें लेस नंबर ऑफ कैरेक्टर्स होते हैं। देखिए ड्रामा के अंदर कौन-कौन से Elements होते हैं, Short Story, Elements होते हैं, और या फिर नॉवल के कितने Elements होते हैं, इनके ऊपर वीडियो मैं बना चुका हूं, उन सभी के वीडियो के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब Short Story में सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट इसका यह है कि इसमें लेस नंबर ऑफ कैरेक्टर्स होते हैं एज कंपेयर टू नॉवेल्स, क्योंकि इसमें किसी भी तरह के, अ, अपनी जो बातें हैं वो नम-, कम कैरेक्टर से, अ, ऑथर जो है वो बता देता है। इसके अलावा जो इसकी Setting है, प्लॉट्स हैं या फिर कॉन्फ्लिक्ट है, और आखिरी में, अ, इसका जो इसमें पूरे के पूरे Short Story का जो सेंट्रल Theme है, इसके अलावा इसमें Resolution है यानी कंक्लूजन है एंड में। तो ये सारी Short Story के Elements हैं और यही Elements जो हैं हमारे कहीं ना कहीं नॉवेल्स के भी हैं, है ना। तो नॉवेल्स जो हैं या Short Story जो है, Short Story क्या है, नॉवल का आप उसको एक मिनी वर्जन कह सकते हैं, बट इसमें जो इसमें नंबर ऑफ वर्ड्स होते हैं, नंबर ऑफ पेजेस होते हैं एज कंपेयर टू नॉवल से कम होते हैं। तो आ, मैं फिर से एक बार आपको बताता हूं कि Elements of Short Story में आपके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, लेस नंबर ऑफ कैरेक्टर्स हैं, इसमें भी सेटिंग्स होता है, Plot होता है, कॉन्फ्लिक्ट होता है, सेंट्रल कैरेक्टर और बाकी के एनवायरनमेंट के बीच में, इसका Short Story का अपना खुद का सेंट्रल Theme भी होता है, और आखिरी में जो Resolution होता है, कंक्लूजन, देखो कंक्लूजन को कह सकते हैं और Resolution को कह सकते हैं आप कि जो भी कॉन्फ्लिक्ट आया है Short Story में उसके बाद का जो पार्ट है उसको हम लोग जो है Resolution कहते हैं। Then next इसमें आता है what are the types of short story. तो Short Story की क्या टाइप है, बहुत ब्रीफ में इनके नाम पढ़ लेते हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है इसका Short Story का जो एक टाइप है Fable है, then Flash fiction है, Mini saga है, Vignettes है, then Legends है, Myths है, Folk tales है, Fairy tales है, Parables है और Anecdotes हैं। तो ये Short Story के अपने इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं। अब इनके ऊपर मैं डिटेल में एक एक वीडियो में बनाऊंगा और आपको अगर जल्दी चाहिए तो उसे मुझे यूट्यूब पे कमेंट करके बताइएगा। देखिए स्टूडेंट्स, हमारे बहुत सारे कोर्सेज हैं जो कि English Literature के प्रोवाइड किए जाते हैं बीएसआई एकेडमी के द्वारा, जिसमें UGC NET course, SET exam के course, TGT and PGT course, जिसमें KVS, DSSB, EMRS, NVS या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर के स्टेट पीएससी के थ्रू कोर्सेज हैं और पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम के भी कोर्सेज हैं। इसके लिए आप हमें WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारा WhatsApp नंबर आपके स्क्रीन पर अवेलेबल है, और या फिर हमें आप, आप जो है टेलीग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। टेलीग्राम का भी जो लिंक है, चैनल का लिंक है, वीडियो डिस्क्रिप्शन मैंने डाल दिया आप लोगों के लिए। Then next आता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, what are the important examples of short story. जरा Short Story के एग्जाम्पल देख लेते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है the Happy Prince by the Oscar Wilde, then the Yellow Wallpaper by the Charlotte Perkins Gilman, then the Tell Tale Heart by the Edgar Allan Poe, then the short the Story of an Hour by Kate Chopin, then the Necklace by the Guy de Maupassant, and last में आता है to Build a Fire by the Jack London. तो ये कुछ Short Story के एग्जाम्पल हैं, बहुत फेमस एग्जाम्पल हैं जो कि मैंने अभी आपको बताए। तो कैंडिडेट्स, अभी तक हम लोगों ने Short Story के बारे में ब्रीफ में चेक कर लिया, सब कुछ देख लिया। इसके अलावा भी अगर आपका कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, तो आप मुझे यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हैं या फिर आप हमें WhatsApp पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, हमें टेलीग्राम के ग्रुप में सेंड कर सकते हैं मैसेज, तो उन पर हम, हम जो आपका जो कमेंट है डेफिनेटली उसका रिप्लाई करेंगे। और इसके अलावा आप हमारे कोर्स में एनरोल के लिए, कोर्सेज की इंक्वायरी के लिए भी हमें WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा WhatsApp नंबर आपके स्क्रीन पर अवेलेबल है। तो ये जो था आज के इस वीडियो के बारे में था। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe this channel, like this video and share this video. तो मिलते हैं आपसे एक नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.